नमस्कार, आज मैं छोटे छोटे कतरनों का बेहतरीन यूज़ बताने वाली हूँ। ये देखिए, इन कतरन से हम बहुत सारी बढ़िया बढ़िया चीज़ें बना सकते हैं।
हम इन katran से कुशन्स कवर, बेडशीट कवर और हम paydan वगैरह इस तरह से टुकड़ों को ज्वाइन करके हम कुछ भी बढ़िया सी चीज़ें बना सकते हैं।
ये देखिए, मैंने आठ इंच लंबा और आठ इंच चौड़ा चौकोर कपड़ा कट कर लिया है। इसी साइज़ से बाकी सारे कपड़ों को कट करके रख लिया है। अब क्या करेंगे हम, सारे जो भी कलर मैंने कट किए हैं इन कलर्स को एक दूसरे में इस तरह से ज्वाइन करेंगे। यदि आपके पास katran बहुत ज़्यादा हो तो आप इनसे बेडशीट बना सकते हैं।
आप इनसे यदि न्यू कपड़ा है तो पूजा के आसन बना सकते हैं, आप इससे कालीन बना सकते हैं। बहुत ही बढ़िया बढ़िया इनसे चीज़ें बना सकते हैं। आप अपने टाइम का यूज़ कर सकते हैं इस तरह से। तो देखिए, मैंने ये katran जो जोड़े हैं चौकोर करके, तो चार पीस मैंने जो ज्वाइन कर दिया एक दूसरे में, उनकी लंबी पट्टी बनाकर देखिए तीन पट्टी लाइन से ज्वाइन कर दिया। तो, तो मैं इसका paydan बनाने वाली हूँ। paydan की लंबाई चौड़ाई इसमें आ गई है। और अब हम क्या करेंगे, इसके नीचे एक पुरानी टावल का यूज़ करेंगे। इस पुरानी टावल की लाइनिंग लगा देंगे। ये टावल पानी भी सोखता है। यदि आप चाहें तो इसकी जगह आप जूट की बोरी का भी यूज़ कर सकते हैं या कोई मोटी बेडशीट वगैरह भी लगा सकते हैं। ऐसा कॉटन का कपड़ा हमें लगाना है
जो कि पानी सोख ले। जूट की बोरी या कॉटन का कपड़ा, टावल वगैरह पानी सोख लेता है, इसलिए हमें यही लगाना चाहिए। तो टावल को नीचे रखकर हम इसे पिनअप कर ले रहे हैं दोनों कपड़ों को। और पिनअप करने के बाद ये रफ टफ जो टावल का कपड़ा है और दोनों कपड़ों को ज्वाइन करके हम सिलाई कर दे रहे हैं।
कट कर देंगे
और जो हमने पिनअप किया है ना, इसकी वजह से सिलाई बहुत अच्छी तरह से हो जा रही है, कपड़ा में सिकुड़न नहीं आ रही है। और पिनअप हम इसीलिए करते भी हैं। देखिए, हमने दोनों कपड़ों को, टावल और ऊपर के कपड़ों को ज्वाइन कर लिया है। अब हमने कुछ पट्टियाँ ले ली हैं।
इन सारे चौकोर कपड़ों को ज्वाइन करने के बाद ये बनकर कुछ इस तरह से तैयार हुआ है।
ये देखिए, ढाई इंच चौड़ी पट्टी ली है और लंबी तो हमें काफ़ी लेनी पड़ेगी क्योंकि हमें हर जॉइंट पर लगाना है। ये देखिए, जो जॉइंट है ना, इन जॉइंट पर मैं इन पट्टियों को इस तरह से फोल्ड करूँगी पहले। ये देखिए, दोनों तरफ से हमने फोल्ड कर दिया और ऐसे रखेंगे हर जॉइंट पर। और जॉइंट पर रखकर एक किनारे से हम सीधी किनारों पर सिलाई लगा देंगे। ये देखिए, दूसरा फोल्ड करके फिर से बता रही हूँ, ऐसे फोल्ड करेंगे। फोल्ड करके हम जॉइंट पर रखकर इस पट्टी के किनारे से सिलाई लगा देंगे। एक किनारे पर सीधी सिलाई लगाते हुए हम उसे फिनिश करेंगे, फिर दूसरे किनारे पर सिलाई लगा देंगे। तो इससे क्या है, वो पट्टी बिल्कुल जमी हुई सी लग जाएगी और जॉइंट भी नहीं दिखेगा और डिजाइनिंग भी हो जाएगी। तो इस तरह से इसमें मजबूती भी आ जाएगी और फिनिशिंग भी आ जाएगी।
और देखने में सारे कतरन ज्वाइंट होकर एक बढ़िया सा पायदान बनकर रेडी हो जाएगा। ये देखिए, मैंने ये पट्टी लगा ली है जॉइंट पर। ठीक इसी तरह से हर जॉइंट पर हमें पट्टी को लगा देना है। पहले आड़े आड़े में लगा देंगे और फिर खड़े खड़े में लगा देंगे। तो इस तरह से एक मजबूत डिजाइन वाला पायदान बनकर रेडी हो जाएगा, जो कि बिल्कुल फ्री, हमारी थोड़ी सी मेहनत लगेगी और जो कि बचे कुचे कपड़ों से ही बनकर रेडी हो जाएगा। तो देखिए, हम बना लेते हैं। ये देखिए, हमने आड़ी और खड़ी पट्टियाँ लगा ली हैं और इन पट्टियों को लगाने की वजह से बैक साइड में जहाँ हमने टावल लगाया है, ये टावल भी अच्छी तरह से दब गया है क्योंकि इसमें चौकोर चौकोर सिलाई लग गई है। अब हम क्या करेंगे,
इन पायदान के किनारों पर भी ठीक उसी तरह से हम पट्टी लगा देंगे जैसे हमने बीच में जॉइंट पर लगाया है। उल्टी तरफ से पहले हम पट्टी को सिलाई करके सीधी तरफ पलट देंगे। देखिए इस तरह से पहले उल्टी तरफ से हम लगा रहे हैं।
उल्टी तरफ लगाने के बाद हम सीधी तरफ इसे पलट कर सिलाई कर देंगे तो ठीक उसी तरह से बन जाएगी जिस तरह से हमने ज्वाइंट पर लगाया है। मेरा एक और चैनल है माँ कहो कहानी, जिसमें मैं हिंदी कहानियाँ बहुत ही मोटिवेटेड कहानी लाती हूँ, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। ये देखिए हमारा पायदान बनकर रेडी हो गया है। इसमें कोई खर्च नहीं लगा है, केवल पुराने कपड़ों से ही थोड़ी सी मेहनत लगी है जिसमें कि बनकर रेडी हो गया है। तो इस तरह से आप भी बचे कुचे कपड़ों से पायदान, कुशन कवर, बेडशीट, कालीन वगैरह आप बना सकते हैं। इसमें आप बहुत सारे कलर के कपड़ों का भी यूज कर सकते हैं। मैंने केवल दो तीन कलर ही लगाए हैं। तो यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक का बटन क्लिक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि इस तरह की वीडियो जिन्हें पसंद हो इसका फ़ायदा उन्हें भी मिल सके। और सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।